जय हिंद friends, I am Shubham, welcome to my YouTube channel SM study Guru. आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यूपीएसआई 2021 के एग्जाम के कट ऑफ के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कट ऑफ पर चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि इतने देर से मैं देख रहा हूँ, काफ़ी मैसेजेस मेरे पास आए हुए हैं कि वहां पर विद्यार्थियों के मन में एक बहुत बड़ा संशय है कि सर मेरे मार्क्स कम बन रहे हैं या मेरे जो प्रश्न हो गए हैं वो कम कर पाया हूं मैं अटेम्प्ट। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। देखिए, अगर आपकी शिफ्ट हार्ड रही है और आपने क्वेश्चंस जो है वो कम अटेम्प्ट कर पाए हैं तो बिल्कुल भी निश्चिंत हो जाइए, इसमें आपका Normalization का बहुत बड़ा वेटेज आपको देखने को मिलने वाला है। और जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि तीन शिफ्टों में एग्जाम हुआ है, part phase one, phase two, phase three, इन तीन फेज में एग्जाम हुआ है और चौवन शिफ्टों में जैसा कि आपका एग्जाम चला है। तो देखिए, जाहिर सी बात है कि वेरिएशन देखने को मिला है, कोई शिफ्ट टफ रही है तो कोई शिफ्ट आसान रही है, तो इनको बराबर करने के लिए एक Normalization किया जाएगा। तो सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है वो यहाँ पर Normalization रोल प्ले करेगा। और देखिए, एक चीज और मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर दे रहा हूं कि जिसके भी, जिस किसी के भी जनरल में सौ क्वेश्चन, नियर अबाउट सौ क्वेश्चन बन रहे हैं, अगर वो हार्ड शिफ्ट में था तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आप दौड़, आपकी फिजिकल, आपका फिजिकल के लिए तैयार हो जाइए, आप फिजिकल कंटिन्यू रखिए, क्योंकि बाद में क्या होगा, जब रिजल्ट आएगा तब फिर आपको, जब हो जाएगा तो फिर आपको दिक्कत होगी फिजिकल तैयार करने में, तो फिजिकल कंटिन्यू रखिए। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमने सर्वे किया है, ये सर्वे हमने अपने यूट्यूब चैनल, फेसबुक और टेलीग्राम चैनल का जो पोल किया था, उस पोल से जो आए रिजल्ट आए हैं दो लाख विद्यार्थियों के सर्वे के अनुसार जो मैं पोल है उसका रिजल्ट आपको बताने वाला हूं। उसी के बेसिस पे हम लोग कट ऑफ पर चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि पोल्स के क्या रिजल्ट रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ बन सकती है। और देखिए, एक चीज और आपको बिल्कुल क्लियर कर दे रहा हूं कि तो दो हज़ार सोलह में, तो दो हज़ार सोलह में यूपीएसआई की वैकेंसी आई थी, वहां आपने जब देखा होगा कि जब लास्ट में कट ऑफ आई थी, लास्ट में जब बिल्कुल रिजल्ट नंबर्स आए थे, तो वहां पर इतना वेरिएशन देखने को मिला था कि कम से कम ये समझिए बीस बीस क्वेश्चन का, पिछली बार बीस क्वेश्चन का फेरबदल देखने को मिला था। किसी के बीस नंबर कम हुए थे तो किसी के बीस नंबर बढ़े थे। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अगर आपके नंबर कम भी बन रहे हैं ना तो टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। चलिए फिर देखते हैं कि अपना पोल का रिजल्ट क्या रहा है। पोल के रिजल्ट्स को देख लेते हैं कि पोल का रिजल्ट क्या रहा है। तो यहां से देखते हैं, सबसे पहले देखिए यहां पर जो पोल था उसमें देखिए सौ से सौ से लेके देखिए एक सौ दस तक के विद्यार्थी जो हैं जिनके एक सौ दस नंबर तक आए हैं, एक सौ दस से कम है नंबर, वो यहां से देखिए इक्कीस परसेंट जो सौ से कम है, सौ से एक सौ पांच के बीच में पैंतालीस परसेंट और एक सौ पांच से एक सौ दस के बीच में है ग्यारह परसेंट। अगर इनको हम जोड़ेंगे तो देखिए यहां से कितना हो जा रहा है, यहां से हो जा रहा है seventy seven percent. Seventy seven percent ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका स्कोर एक सौ दस से कम लाई कर रहा है। अगर नेक्स्ट उसकी स्लाइड पर जाते हैं तो यहां से देखिए, यहां से क्या बोल रहा है, यहां से अगर हम देखेंगे तो देखिए नब्बे से एक सौ दस के बीच में यहां से देखिए कितने, sixty seven percent, sixty seven percent जो स्टूडेंट है वो आपके 110 से कम लाई कर रहे हैं। अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं, वहां देखिए, वहां पर भी लगभग लगभग मुझको सेम डेटा देखने को मिला है। यहां पर भी आपको देखिए छियासठ परसेंट, यहाँ छियासठ परसेंट जो स्टूडेंट है वो 110 से कम पर उनका जो स्कोर बन रहा है। यहाँ छियासठ था, पिछले वाले में सड़सठ था, एक में आपको सतहत्तर परसेंट देखने को मिला है। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका स्कोर 110 से नीचे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर काफी वेरिएशंस हो सकते हैं, जिनका स्कोर 100 के आसपास रहा है, हो सकता है उनका पेपर किसी वजह से खराब हो गया हो, हो सकता है कि उनका जो एग्जाम की जो शिफ्ट थी वो टफ आ गई हो। तो बिल्कुल भी आप निश्चिंत रहिए। लेकिन एक चीज मैं बिल्कुल यहाँ कहना चाहूंगा, यहाँ से देखिए अगर 120 प्लस वाले हम लोग स्टूडेंट देखते हैं, यहाँ से देखिए 120 प्लस वाले आपके यहाँ से अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट स्टूडेंट जो 120 प्लस स्कोर कर बैठे हैं। और दूसरे देखिए यहाँ से देखिए, अगर यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको देखिए नौ छह पंद्रह परसेंट स्टूडेंट ऐसे मिलेंगे जिनका 120 से प्लस स्कोर है। और इस वाली अगर स्लाइड में बात करें तो 12 परसेंट स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका स्कोर जो है 120 से प्लस में है। तो जो भी स्टूडेंट 120 प्लस का स्कोर करे बैठे हैं वो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, उनका सिलेक्शन होना ही होना है। आप लोग फिजिकल की अच्छे से तैयारी कीजिए और लग जाइए अभी सही, क्योंकि देखिए फाइनल में क्या होगा, फाइनल कट ऑफ से अगर बाहर हो जाएंगे तो बड़ा दिक्कत होगी, पता लगी फिजिकल कर लिए, फिजिकल कर ली और सब चीज कर ली और फाइनल कट ऑफ में आप लोग नहीं आ पाए। तो जिस किसी के भी 120 से प्लस बन रहे हैं वो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, अपना फिजिकल स्टार्ट रखिए। लेकिन अगर हम लोग स्पेशली कट ऑफ की बात करें कि कट ऑफ क्या रहने वाली है, तो चलिए फिर कट ऑफ देख लेते हैं। क्योंकि देखिए एक चीज मैं आपको बिल्कुल क्लियर करके दे रहा हूं, 2016 में जो पेपर हुआ था उसमें मेरा एक जानने वाला था, उसके 117 नंबर थे, 17 क्वेश्चन, एक सौ, एक सौ सत्रह क्वेश्चन उसके ठीक थे। और एक और मेरा जानने वाला था उसके सिर्फ और सिर्फ 99, एक के थे 117 और एक के थे सिर्फ और सिर्फ 99। लेकिन जब रिजल्ट आया तो 117 वाले का नहीं हुआ था और 99 वाले का हुआ था। तो इसकी वजह क्या है, क्यों नहीं हुआ था? तो इसकी वजह यह थी कि जो आपका वेरिएशन देखने को मिला था, Normalization में जो वेरिएशन देखने को मिला था वो पिछली बार बीस, 20 क्वेश्चन का नियर अबाउट 50 नंबर का वेरिएशन देखने को मिला था। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, जिसका भी शिफ्ट टफ था बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए। अगर आपके नंबर कम बन रहे हैं तो डेफिनेटली आपके Normalization में नंबर बढ़ेंगे, और जिसकी शिफ्ट आसान थी उसके नंबर्स कुछ कम होंगे। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए, अगर 120 प्लस वाले हैं तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए। अब हम लोग बताते हैं कि कट ऑफ एक्चुअल में क्या रहने वाली है। तो चलिए फिर कट ऑफ देख लेते हैं कि कट ऑफ एक्चुअल क्या रहेगी। देखिए बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो यहाँ पर हम लोग बिल्कुल डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर देखिए तीन शिफ्टों में, तीन फेज में आपका एग्जाम था, फेज वन, फेज टू और फेज थ्री। और इनमें भी आपका जो एग्जाम हुआ है वो चौवन शिफ्टों में एग्जाम हुआ है। तो बहुत से स्टूडेंट्स की शिफ्ट टफ रही है, किसी की आसान रही है। अगर ओवरऑल देखें फेजेस के बारे में, तो फेजेस के बारे में अगर ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर देखने को मिला है जो शिफ्ट टू वाले स्टूडेंट हैं इनके जो मार्क्स हैं वो काफ़ी अच्छे देखने को मिले हैं। जबकि अगर बात की जाए फेज वन वालों की और फेज थ्री वालों की, तो अगर तीनों में कंपेयर किया जाए तो जो फेज थ्री है वो टफेस्ट, टफेस्ट फेज देखने को मिला है फेज थ्री। अगर सबसे सिंपल की बात की जाए तो फेज टू के बारे में, और उसके अगर मीडियम की बात की जाए तो फेज वन। तो यहाँ पर देखिए क्या वेरिएशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ से देखिए सबसे बड़ी बात हो जाएगी, अगर जिसका भी, जिसका एग्जाम फेज वन में था, जिसका एग्जाम फेज टू में था और जिसका एग्जाम फेज थ्री में था, अगर किसी के 110 नंबर बन रहे हैं, अगर उसका एग्जाम फेज टू में था तो उसके 110 ही रहने दीजिए, अगर फेज थ्री में था तो अपने 10 नंबर ऐड कर लीजिए तो 120, क्योंकि Normalization में 100% आपका नंबर बढ़ेगा। देखिए फिर कुछ कुछ शिफ्ट ऐसी थी कि फेज थ्री में भी कुछ शिफ्ट ऐसी थी, फेज टू में भी कुछ शिफ्ट ऐसी थी जो टफ रही हो, फेज थ्री में भी, लेकिन मैं ओवरऑल बता रहा हूं। देखिए अगर आपकी शिफ्ट अगर फेज टू में थे, अगर आपकी शिफ्ट टफ थी तो आपका डेफिनेटली आपका नंबर बढ़ेगा। लेकिन यहाँ मैं एक नॉर्मल बात कर रहा हूँ, बेसिक बात कर रहा हूँ यहाँ पर। तो अगर मैं फेजेस के हिसाब से बात करूँ, अगर आपका फेज वन में एग्जाम था, अगर आपके एक सौ दस नंबर बन रहे हैं तो आप अब पांच नंबर बढ़ाकर एक सौ पंद्रह नंबर आप कंसीडर करेंगे। और इसके हिसाब से, इसके हिसाब से आप मेरिट जो बताने वाले हैं उसके हिसाब से आप अपनी मेरिट का निर्धारण करेंगे कि आपकी मेरिट क्या रहने वाली है। तो यहां पर देखते हैं, सबसे बड़ी बात कर लेते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं जनरल की। जनरल की जो मेरिट रहने वाली है वो आपकी एक सौ पांच क्वेश्चन से लेकर एक सौ दस क्वेश्चन के बीच में लाई करेगी, वो भी मेल कैंडिडेट की। और यहीं पर अगर फीमेल कैंडिडेट की बात की जाए तो वो नियर अबाउट ये मान लीजिए आपके हंड्रेड, अगर उसके हंड्रेड मार्क्स भी बन रहे हैं, हंड्रेड से मानिए नाइन्टी फाइव से हंड्रेड के बीच में अगर मार्क्स बन रहे हैं तो उसका सिलेक्शन हो जाएगा अगर वो फीमेल कैंडिडेट है, जनरल की फीमेल कैंडिडेट है। इसके बाद अगर हम लोग बात करें ईडब्ल्यूएस की, ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो ईडब्ल्यूएस का मार्क्स मार्क देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी आपको सौ से एक सौ पाँच के बीच में, सौ से एक सौ पाँच के बीच में आपको देखने को मिलेगी। और इसी की अगर आपको महिला कैंडिडेट है, अगर कोई फीमेल कैंडिडेट है, उसकी कट ऑफ आपको जो देखने को मिलेगी वो नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव क्वेश्चन अगर वो टच कर रही है तो आप फिजिकल की तैयारी करिए और हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा। इसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए देखिए कट ऑफ का कुछ ज़्यादा वेरिएशन देखने को आपको नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर जो कट ऑफ ईडब्ल्यूएस की रहने वाली है नियर अबाउट वही सेम कट ऑफ आपको ओबीसी की भी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर भी सौ से एक सौ पाँच और अगर फीमेल है तो नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव के अप्रॉक्स होगा, तो आप फीमेल आप तैयारी कंटिन्यू रखिए। उसके बाद अगर हम बात, बात करें एससी कैंडिडेट की, तो एससी कैंडिडेट के लिए देखिए यहाँ पर एससी कैंडिडेट के लिए जो सेफ स्कोर होगा वो सेफ स्कोर होगा नाइन्टी। अगर वो नाइन्टी नंबर टच कर रहा है तो अगर उसकी अगर फीमेल कैंडिडेट है तो वो एट्टी फाइव, एट्टी फाइव पर भी उसका सिलेक्शन हो जाएगा। और फिर हम लोग बात कर लेते हैं एससी, एससी की तो बात कर ली, उसके बाद एसटी की, एक्स सर्विस मैन की, और उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो स्वतंत्रता सेनानी जो है वो अगर यहाँ पर उनके जो विद्यार्थी हैं वो दिए थे पेपर, तो यहाँ पर उनकी कट ऑफ, इन तीनों की कट ऑफ के अगर बारे में बात करें तो नियर अबाउट ये मान लीजिए कि जो हम लोग को ओवरऑल लेने थे, ओवरऑल जो नंबर लाने थे वो पचास परसेंट, पचास परसेंट नंबर लाने थे, यानी कि पचास परसेंट का मतलब हो गया अस्सी क्वेश्चन। अस्सी क्वेश्चन अगर आपके ठीक हो रहे हैं एसटी हो, एक्स सर्विसमैन हो या फिर स्वतंत्रता सेनानी हो, अगर आपके क्वेश्चन 80 ठीक हो रहे हो तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका, आपको फिजिकल करने का मौका मिलेगा, फिजिकल में भाग लेने का मौका मिलेगा। और इसी के साथ आप लोग ने कौन सी शिफ्ट में आपने एग्जाम दिया था और आपकी शिफ्ट कैसी रही, आपको देखिए आप सबको अंदाजा लग जाता है कि मेरी शिफ्ट टफ है, अंदाजा देखिए। तो आप लोग को बताइए आपका किस शिफ्ट में एग्जाम था, आपके क्या मार्क्स बन रहे हैं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। इससे क्या होगा कि जो और स्टूडेंट होंगे उनको भी एक अंदाज लग जाएगा कि हमारा जो वेरिएशन है हम कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं, कहाँ पर हम लोग लाई कर रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.